नमस्कार, मैं हूं माही सिंह और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। आज आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे खास प्रोग्राम रंग बदलती राजनीति में। आज बात करने वाले हैं arvind kejriwal को लेकर। arvind kejriwal राउज एवेन्यू कोर्ट से, अ, उनको राहत नहीं मिलती तो हाई कोर्ट का रुख करते हैं, हाई कोर्ट से राहत नहीं मिलती है सुप्रीम कोर्ट पहुंच जाते हैं। ऐसे में अब arvind kejriwal की 29 जुलाई और 31 जुलाई और 8 अगस्त को सुनवाई है। अब देखना दिलचस्प होगा कि क्या arvind kejriwal को किसी तरीके की राहत मिलेगी। वहीं अगर देखा जाए तो इंडिया गठबंधन जिस तरीके से arvind kejriwal के साथ आ खड़ा हुआ है उसका कितना फायदा होगा। माना ही जा रहा है कि 30 जुलाई को धरना प्रदर्शन हो सकता है arvind kejriwal के पक्ष में। भारतीय जनता पार्टी ईडी सीबीआई के खिलाफ कहीं ना कहीं ये धरना प्रदर्शन होगा, उनके ऊपर प्रेशर बनाया जाएगा और वहीं arvind kejriwal के स्वास्थ्य को लेकर भी तमाम तरीके की बातें निकलकर सामने आ रही हैं। किस तरीके के समीकरण बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्या विधानसभा चुनाव में arvind kejriwal को जीत मिलेगी या फिर एक बार फिर शिकस्त मिल सकती है? आज इन्हीं तमाम मुद्दों पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ हमारे सहयोगी मनीष मौजूद हैं। मनीष, क्या लगता है कि इस बार arvind kejriwal का अगर रिहाई नहीं होती है तो क्या, अ, इस बार के विधानसभा चुनाव में लोकसभा चुनाव की तरह बड़ा झटका लग पाएगा या फिर जिस तरीके से सुनीता kejriwal एक्टिव मोड में नजर आ रही हैं वो पार्टी को संभालती हुई नजर आएंगी?
जी बिल्कुल जी माही, जिस तरीके से देखा जा रहा है लोकसभा चुनाव के दौरान से ही सुनीता kejriwal सियासी मैदान में अपनी ताल ठोकती हुई नजर आ रही हैं। arvind kejriwal जब से जेल में बंद है तो पूरी पार्टी ही लगभग उन्होंने संभाल रखी है। और देख बात की जाए संजय सिंह की, बात की जाए यहाँ पर आतिशी मरलेना की, और यहाँ पर तमाम बड़े नेता यहाँ पर पार्टी को सपोर्ट करने में लगे हुए हैं। और ऐसे में देखा गया लोकसभा चुनाव में पार्टी ने पूरी मेहनत तो की, लेकिन वो मेहनत का फल जो कहते हैं यहाँ पर उनको मिल नहीं पाया। सातों सीटों पर यहाँ पर कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी जीतती हुई नजर आई। और देखा जाए तो शराब नीति घोटाले में काफी लंबे अरसे से arvind kejriwal सलाखों के पीछे हैं और उनके ऊपर ईडी, सीबीआई तमाम सबूत, तमाम गवाह यहाँ पर पेश करते यहाँ पर कहीं ना कहीं उनकी मुश्किलें बढ़ाने की कोशिश कर रही है। लेकिन देखा गया हाल ही में ईडी मामले में तो उनको यहाँ पर कहीं ना कहीं राहत मिलती हुई नजर आई, लेकिन देखा जा रहा है सीबीआई जिस तरीके से अब उनके पीछे लगी हुई है और ऐसे में देखा जा रहा है जिस तरीके से यहाँ पर arvind kejriwal को पूरी तरह से विधानसभा चुनाव से पहले फंसाने की कोशिश की जा रही है, तो ऐसे में आने वाले समय में विधानसभा चुनाव बहुत ज्यादा टफ हो जाएगा आम आदमी पार्टी के लिए अगर arvind kejriwal की रिहाई नहीं हुई। और वहीं बात की जाए मनीष sisodiya की, तो मनीष sisodiya भी काफी लंबे अरसे से जेल की सलाखों के पीछे हैं और ऐसे में देखा गया है कि arvind kejriwal तो लोकसभा चुनाव के दौरान बाहर आ भी गए थे अंतरिम जमानत पर, लेकिन मनीष sisodiya जो है वो काफी लंबे अरसे से सलाखों के पीछे हैं। उनको यहाँ पर फिलहाल कोई राहत मिलती हुई नजर नहीं आ रही। जैसे आपने कहा कि 28 जुलाई को और 31 जुलाई को यहाँ पर मामले की सुनवाई होनी है और ऐसे में 8 तारीख को भी सुनवाई होगी, 8 अगस्त को। तो अब देखना ये वाकई दिलचस्प होगा कि इन तीनों तारीखों पर ऐसा क्या कुछ यहाँ पर परिणाम निकल कर आता है या कोर्ट का ऐसा कौन सा फैसला यहाँ पर आता है कि जो आम आदमी पार्टी के पक्ष में जाता हुआ दिखेगा या सीबीआई के पक्ष में जाता हुआ दिखेगा। अब देखना वाकई दिलचस्प होगा कि किस तरीके से आम आदमी पार्टी आखिर अपने आप को इस चीज से यहाँ पर निकाल पाएगी, क्योंकि जिस तरीके से देखा जा रहा है लंबे अरसे से arvind kejriwal यहाँ पर फंसे हुए नजर आ रहे हैं शराब नीति घोटाले में और यहाँ पर कहीं ना कहीं कोर्ट भी यहाँ पर सीबीआई और ईडी को फटकार लगाता हुआ नजर आया, क्योंकि जो वो सबूत और गवाह यहाँ पर पेश करते हैं वो कहीं ना कहीं निराधार साबित हो जाते हैं। और ऐसे में देखा जा रहा है जिस तरीके से यहाँ पर arvind kejriwal पर शिकंजा कसा जा रहा है तो उसके माध्यम से कहीं ना कहीं विधानसभा चुनाव को लेकर उनको साधने की कोशिश की जा रही है।
जी बिल्कुल, ऐसे में विधानसभा चुनाव नजदीक है, साधने का प्रयास भी किया जा रहा है, इसीलिए कहीं ना कहीं इंडिया गठबंधन एक साथ एकजुट आकर खड़ा हुआ है। यूपी की तरह अगर बात किया जाए तो इस बार arvind kejriwal यही चाहते हैं कि इंडिया गठबंधन वहां एक साथ आए, अखिलेश यादव कहीं ना कहीं एक बड़े नेता प्रतिपक्ष के रूप में सामने आए। ऐसे में अगर देखा जाए तो कांग्रेस पार्टी भी इस बार चुनावी मैदान में बेहतर करते हुए दिखाई दी। तो क्या arvind kejriwal की वही स्ट्रेटेजी है कि अगर इंडिया गठबंधन को साथ लिया जाएगा तो फिर कहीं ना कहीं उनकी रिहाई भी जल्दी हो जाएगी? और जिस तरीके से उनके हेल्थ को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं, अगर वो हेल्थ मामले में भी अगर उनको किसी भी तरीके की कोई राहत मिलती है, कोई प्रेशर बनता हुआ नजर आता है कोर्ट की तरफ से, तो जाहिर तौर पर arvind kejriwal के लिए बेहतर होगा। लेकिन मनीष, यहाँ पर सवाल ये खड़ा होता है कि जिस तरीके से विधा यहाँ पर देखिए विधानसभा चुनाव है और हरियाणा में भी विधानसभा चुनाव है, ऐसे में kejriwal ने हरियाणा में भी अपना दांव चलना चालू कर दिया है।
जी।
सुनीता kejriwal जाती हैं, पांच गारंटी लॉन्च करके आती हैं वहां पर, और ये भी कहती हुई नजर आती हैं कि arvind kejriwal का जो जन्म है वो कहीं ना कहीं कुछ बेहतर करने के लिए के लिए हुआ है, जन्माष्टमी के दिन वो पैदा हुए हैं और कहीं ना कहीं वो भगवान का अवतार है, इस तरीके की बातें कहती हैं।
जी।
क्या ये एक सिंपैथी वोट लेने की कोशिश की जा रही है? arvind kejriwal की जो छवि है कहीं ना कहीं भगवान से जोड़कर इसलिए दिखाई जा रही है कि आने वाले विधानसभा चुनाव में हरियाणा में एक कहीं ना कहीं सिंपैथी वोट kejriwal को मिलता हुआ नजर आए?
जी देखिए, बिल्कुल जिस तरीके से आपने सुनीता kejriwal के बयान का जिक्र किया, यहाँ पर भगवान कृष्ण का उनको अवतार यहाँ पर बताती हुई नजर आई। लेकिन देखा जाए माही तो अवतार भगवान का होना एक बहुत बड़ी बात है, बहुत सौभाग्य की बात है। लेकिन हम एक आम जन हैं, चाहे arvind kejriwal हो चाहे कोई और नेता हो, कितनी बड़ी उपलब्धि क्यों ना हासिल हो, लेकिन भगवान का अवतार नहीं हो सकते। एक यहाँ पर अच्छे लीडर के तौर पर यहाँ पर अपनी यहाँ पर पहचान बनाते हुए अगर कोई यहाँ पर उभरता है तो उसको यहाँ पर तमाम उपाधियां दी जाती हैं, प्रसिद्ध कहा जाता है, विख्यात कहा जाता है। लेकिन एक भगवान का अवतार कह देना कहीं ना कहीं सुनीता kejriwal को आने वाले समय में यहाँ पर विपक्ष शायद इस चीज को लेकर घेरता हुआ भी नजर आएगा। लेकिन अगर बात की जाए हरियाणा के विधानसभा चुनाव की, उसको लेकर जिस तरीके से यहाँ पर सुनीता kejriwal तमाम तैयारियां करती हुई नजर आ रही हैं, वहां पर पांच यहाँ पर स्कीम जिस तरीके से आपने बताया यहाँ पर लॉन्च करके आती हैं, तो ऐसे में अब देखा जा रहा है कि आने वाले समय में दिल्ली विधानसभा चुनाव बेशक यहाँ पर मुश्किलों के दौर से गुजर रहा हो, या यूं कहें कि दिल्ली विधानसभा चुनाव आने से पहले AAP PARTY मुश्किल दौर से गुजरती हुई नजर आ रही हो और आने वाले समय में सरकार बनना लगभग मुश्किल लग रहा है। लेकिन देखा जाए तो यहाँ पर कहीं ना कहीं AAP PARTY की मजबूती जो है वो इस चीज को देखकर यहाँ पर लगाए अंदाजा लगाया जा सकता है कि कितनी मजबूत AAP PARTY है कि यहाँ पर arvind kejriwal के सलाखों के पीछे होने के बाद, मनीष sisodiya के सलाखों के पीछे होने के बावजूद यहाँ पर पार्टी के तमाम लीडर या यूं कहें सुनीता kejriwal खुद जो arvind kejriwal की धर्मपत्नी है वो भी पार्टी की कमान संभालती हुई नजर आ रही हैं और हरियाणा में भी ताल जिस तरीके से ठोक के आई हैं, तो कहीं ना कहीं देखा जा सकता है कि आने वाले समय में दिल्ली विधानसभा चुनाव के साथ साथ यहाँ पर हरियाणा में भी वो बाजी मारते हुए यहाँ पर देखे जा सकते हैं आम आदमी पार्टी। और ऐसे में अब देखा जा रहा है जिस तरीके से पंजाब में सरकार बनती हुई नजर आई, गुजरात में भी काफी वोट काटते हुए नजर आए, सीटें निकालते हुए नजर आए, तो ऐसे में देखा जा रहा है कि अब हरियाणा को साधने की जो आम आदमी पार्टी की कोशिश है, शायद भविष्य में उनको यहाँ पर कामयाबी मिलती हुई नजर आए, क्योंकि देखा जा रहा है कि arvind kejriwal भी कहीं ना कहीं हरियाणा से ही बिलोंग करते हैं। तो ऐसे में देखा जा रहा है कि आने वाले समय में यहाँ पर arvind kejriwal के लिए जो अगर यहाँ पर मुश्किलें कम हो जाती हैं ईडी सीबीआई के मामलों में और यहाँ पर कोर्ट से राहत मिलती हुई नजर आती है, जमानत पर बाहर आ जाते हैं या रिहाई ही मिल जाती है, तो वाकई आम आदमी पार्टी के लिए आगे का राजनीतिक सफर जो है वो बेहद शानदार, बेहद सुहाना होगा और ऐसे में पार्टी आगे बढ़ती हुई भी नजर आएगी। और जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी या तमाम यहाँ पर विपक्षी पार्टियां जिस तरीके से सियासी मैदान में अपनी ताल ठोकती हुई नजर आ रही हैं और देखा जा रहा है कि आम आदमी पार्टी को पछाड़ने के लिए तमाम यहाँ पर जुमलेबाजी, नारेबाजी या जो भी चीजें हैं यहाँ पर करती हुई नजर आ रही हैं, तो उससे आने वाले विधानसभा चुनाव पर काफी ज्यादा प्रभाव तो पड़ेगा। लेकिन kejriwal की रिहाई अगर यहाँ पर हो जाती है विधानसभा के चुनाव से पहले दिल्ली में, तो यहाँ पर बेशक समीकरण जो है वो कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी के फेवर में जाते हुए दिखेंगे।
जी बिल्कुल, ऐसे में आम आदमी के फेवर में सारे समीकरण जाते हुए दिखाई देंगे, लेकिन उससे पहले अगर देखा जाए तो arvind kejriwal का जेल से बाहर आना बेहद जरूरी है। वहीं अगर बात कर लिया जाए मनीष sisodiya की, तो भी 16 महीने से जेल में बंद है, बाहर आने की कोई उम्मीद अभी तक नहीं नजर आई है। क्या 31 जुलाई और 29 जुलाई जो मनीष sisodiya के लिए बेहद अहम है, क्या उनको किसी भी तरीके की राहत मिलेगी? वहीं सत्येंद्र जैन की बात करें तो उनके बारे में तो आम आदमी पार्टी जैसे लगता है भूल ही गई है, ना कोई चर्चा करती है, ना किसी भी तरीके की उनकी तरफ से कोई याचिका लगाई जाती है। लेकिन वहीं मनीष sisodiya की बात करें, लगातार सभी शर्तों को मानने के लिए तैयार थे, लोकसभा चुनाव में वो चुनाव प्रचार करना चाहते थे, लेकिन कोर्ट की तरफ से किसी भी तरीके की कोई राहत नहीं मिलती है। 30 अक्टूबर और 30 अप्रैल को कहीं ना कहीं मनीष sisodiya को बड़ा झटका लगता है। अब एक बार फिर उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया है। माना यह जा रहा है कि इस बार हो सकता है कि मनीष sisodiya को 16 महीने बाद किसी भी तरीके की राहत मिल जाए। ऐसे में arvind kejriwal और मनीष sisodiya दोनों कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी के वो मजबूत पिलर हैं जिनकी वजह से पार्टी खड़ी हुई थी। अगर यही दोनों बाहर नहीं आ पाते हैं तो जाहिर तौर पर विधानसभा चुनाव कहीं ना कहीं arvind kejriwal के हाथ से निकलता हुआ दिखाई देगा। वैसे में माना ही जा रहा है कि arvind kejriwal जैसा भी है, लेकिन जेल से बाहर आने के लिए पूरी तरीके से जद्दोजहद करते हुए नजर आ रहे हैं। वैसे में इंडिया गठबंधन का क्या रोल हो सकता है, कितना सहायक होगा ये जो धरना प्रदर्शन हो रहा है, इससे कितना फर्क पड़ेगा आम आदमी पार्टी पर और उनके वोटर्स पर, ये देखना दिलचस्प होगा। लेकिन ये धरना प्रदर्शन इस बात का सबूत है और ये बात दिखाने की कोशिश की जा रही है कि इंडिया गठबंधन एक साथ है, क्योंकि अगर देखा जाए तो arvind kejriwal और शीला दीक्षित की बिल्कुल भी नहीं बनती थी। जिस तरीके से क्रिटिसाइज arvind kejriwal लगातार शीला दीक्षित को करते हुए नजर आए थे, उसमें माना ही जा रहा था कि कभी भी arvind kejriwal कांग्रेस की तरफ रुख नहीं करेंगे, लेकिन मजबूरी ऐसी बनती हुई नजर आ रही है कि गठबंधन तोड़ने के बाद भी arvind kejriwal को इंडिया गठबंधन का सहारा लेना पड़ रहा है, उनका मुंह देखना पड़ रहा है। अब देखना यही होगा कि इसमें कितना फायदा मिलता हुआ नजर आता है और इसके बदले में इंडिया गठबंधन किस तरीके की डील arvind kejriwal के साथ करती हुई नजर आएगी, ये भी देखना दिलचस्प होगा। फिलहाल इन सब मुद्दों पर आपका क्या कुछ कहना है, आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा next9news पर।